नमस्कार दोस्तों, namaste english में आपका स्वागत है। दोस्तों आज हम लोग आपके लिए लाए हैं दैनिक लर्निंग। दोस्तों ज़्यादातर लोगों को नहीं पता होता दैनिक लर्निंग होता क्या है या ये कहाँ मिलता है। उसके लिए दोस्तों आपको प्ले स्टोर से namaste english app डाउनलोड करना है और इंस्टॉल कर लेना है। और जैसे ही आप एप्लीकेशन ओपन करते हैं तो वहाँ अपर पार्ट में आपको मिलता है दैनिक लर्निंग। दोस्तों दैनिक लर्निंग का मीन्स है Daily Learning टिप्स। दोस्तों यहाँ आपको इंग्लिश ग्रामर से रिलेटेड, जनरल इंग्लिश से रिलेटेड, spoken english से रिलेटेड और कॉम्पिटिटिव एग्जाम रिलेटेड इंग्लिश से रिलेटेड टिप्स मिलते हैं जो आपको इंग्लिश इंप्रूव करने में मदद करते हैं। दोस्तों वो आपको डेली रीड करना है और उसी को लेकर हम लोग ये लेसन आपके लिए लाते हैं। दोस्तों दोस्तों आज के लेसन में हम लोग बात करने वाले हैं Contractions की। दोस्तों Contractions का मतलब होता है शॉर्ट फॉर्म्स। दोस्तों spoken english में बहुत सारी शॉर्ट फॉर्म्स हैं जो हम लोग यूज करते हैं, जैसे I am को शॉर्ट में I am कहा जाता है। इसी तरह से I had को शॉर्ट में I'd कहा जाता है। I have को शॉर्ट में I've कहा जाता है। ऐसे ही दोस्तों I will को शॉर्ट में I'll कहा जाता है और I would को शॉर्ट में I'd कहा जाता है। अब इनसे रिलेटेड हम लोग सेंटेंस देख लेते हैं। जैसे I am को शॉर्ट में I am कहा जाएगा। अगर आपने कहा मैं तुमसे उम्र में बड़ा हूं तो इसकी इंग्लिश होगी I am older than you. I am older than you का मतलब है मैं तुमसे उम्र में बड़ा हूं। ऐसे ही I had को शॉर्ट में I'd कहा जाता है। जैसे I'd better do my homework, यानी मुझे अपना homework कर लेना चाहिए, तो उसकी इंग्लिश होगी I'd better do my homework. इसी तरह से I have को शॉर्ट में I've कहा जाएगा। अगर आपने कहा I've always liked mangoes, यानी मैंने हमेशा मैंगो को पसंद किया है, तो उसकी इंग्लिश होगी I've always liked mangoes. इसी तरह से I will को शॉर्ट में I'll कहा जाता है। जैसे I'll tell you later. I'll tell you later का मतलब है मैं तुम्हें बाद में बताऊंगा। इसी तरह से I would को शॉर्ट में I'd कहा जाता है। तो ऐसे में अगर हमने कहा I'd, I'd have taken you if I had known, I'd taken you, I, I'd have taken you का मतलब है मैं आपको ले चुका होता अगर मैं आपके बारे में जानता। I'd have taken you if I had known, अगर मैं जानता, अगर मुझे पता होता मैं आपको ले चुका होता। सो, दोस्तों इस तरह से सेंटेंस बोले जाते हैं। I hope आपको समझ आया है। अगर ये लेसन आपको अच्छा लगा है प्लीज लाइक कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट लेसन में। Till then take care.